नमस्कार जी, मैं मंजू। आज नवंबर की 18 तारीख है और मैं आज छोटा सा वीडियो बनाऊँगी, अपने बहन भाइयों से ये शेयर करूँगी कि बिना ख़ास कोई मेहनत के आप अपने गार्डन में जो नर्सरी फूलों की या फिर वेजिटेबल्स की कैसे तैयार कर सकते हैं। तो मेरे यहाँ अभी सुबह सुबह बारिश हुई है तो ये देख ही रहे होंगे पानी आप। तो आज मैं पानी देने की मेहनत से बच गई हूँ तो मैंने सोचा ये छोटा सा वीडियो आपको दिखा दूँ। तो मैं अपने गार्डन में ये तरीका बहुत बार अपनाती हूँ। तो सबसे पहले हम जो कूड़ा कचरा झाड़ते हैं तो वो बहुत ही काम का होता है। तो कूड़ा कचरा तो हर रोज़ ही हमें गार्डन में कहीं ना कहीं किसी न किसी हिस्से का झाड़ना ही पड़ता है। तो फिर मैं वो उसे कभी भी बेकार नहीं जाने देती हूँ। तो मैं उसे अपने गार्डन के जो भी पोट्स हैं जिनमें थोड़ी कम कम मिट्टी लगती है तो सब में कुछ ना कुछ डालती रहती हूँ। हवा से देखिए ये पूरे प्लांट लुढ़क गए हैं मेरे। तो कूड़ा कचरा जो बड़े काम का होता है तो ये देख रहे हैं पिटूनिया। पिटूनिया तो मैंने इसमें ग्रो भी नहीं किया है और ढेर सारा पूरा गमला मेरे बिना ग्रो किए, बिना मेहनत के ही ये भर गया है। तो मैंने तो इसमें जो उसके सीड लगाए थे, डेलिया के सीड लगाए थे तो ये प्लांट्स आपको दिख रहे होंगे, ये डेलिया के, ये दिख रहे होंगे, ये दिख रहे होंगे। तो अभी कुछ ये निकल ही रहे हैं बीच में जैसे ये ये सीड ये दिख रहा है ना, ये ये ऐसे, ये। तो ये पिटूनिया के मेरे हर गमले में इतने ढेरों प्लांट्स तैयार हैं। ये है जो कूड़ा कचरा मेरा गार्डन का निकलता है तो वो मैं इस तरह से हर गमले में डाल देती हूँ। आप आप ज़रूरत भर के प्लांट्स निकाल लीजिए और बाकी फिर आप खाद के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो एक और तरीका मैं क्या करती हूँ, जैसे कि ये मेरे कोलियस ये देख रहे हैं, ये लगे हुए हैं। तो ये मैंने मेरे ख्याल से अभी कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था, उसमें शॉपिंग ऑनलाइन की थी, तो चार पाँच दिन पहले की बात है। तो ये फिर मेरे को लगा कि इसमें जगह है, मैंने कुछ नहीं किया, अपने गार्डन में मेरे अभी खिल रहे हैं ये गलाडिया के। तो ये तोड़ के ये देखिए फूल मैंने ऐसे डाल दिए हैं, ये देखा। तो मुझे कोई मेहनत नहीं करनी पड़ी, कोई गमला नहीं बनाना पड़ा और कोई स्पेशली ख़ास अलग से पानी भी नहीं देना पड़ा। तो बस मैं इसमें पानी ये जैसे कोलिस को देती हूँ। तो ये देखिए ये चार पाँच दिन में ही ये जर्मिनेशन मेरी स्टार्ट हो गई है। ये देखा, और भी ढेर सारे पौधे मेरे इस तरह से तैयार होते हैं। और ये जैसे फूलों के पौधे कोई जैसे मैं निकालना चाहती हूँ, बीज ढूंढती हूँ, तो उसमें मुझे अलग से और भी कई तरह के बीज दिख जाते हैं। तो ऐसे ये स्वीट सुल्तान के मैंने डाल दिए थे, तो ये मैंने, ये तो सबसे छोटा वाला पौधा है, तो मेरे कुछ मेरे ख्याल से कोई पाँच सात पौधे मेरे तैयार हो गए हैं। तो मैंने परसों कुछ पौधे निकाल के रखी है लगाने के लिए, पर मैं ट्रांसप्लांट नहीं कर पाई, मैं टाइम ही नहीं निकाल पाई। तो ये खाली टोकरी पड़ी थी, इसमें मैंने कुछ ग्रो करना था, तो इसमें भी जो ऐसे ये कुछ कुछ पौधे ये निकल आए हैं, पिटूनिया अपने आप ही हो गया है, और ये और ये तो इस तरह से ये ऐसे ही निकल आते हैं। तो फिर आप इन्हें ट्रांसप्लांट कर दीजिए और खाली टोकरी में फिर कुछ भी लगा सकते हैं। तो एक चीज़ और मैं शेयर करना चाहती हूँ, पुराने बीज भी हमारे बड़े काम के होते हैं। तो मेरे पास पुराने बैंगन के दो तरह के पड़े थे, एक तो काफ़ी पुराने थे, एक उससे थोड़े पुराने थे। तो मैंने वो भी दोनों ऐसे ही डाल दिए, स्पेशली नहीं ढूंढे मैंने। तो ये देखिए, ये ज़्यादा दिन लगे हैं, बल्कि मुझे तो याद भी नहीं रहता कि किसी में कुछ डाला है कि नहीं है। तो आज मैं वो कुछ साफ़ सफाई कर रही थी सुबह सुबह, बारिश जैसे होने लगी थी, तो ये देखा ब्रिंजल के छः को लगाए थे। वैसे पाँच छः दिन में जर्मिनेशन स्टार्ट हो जाती है, तो ठंड के कारण थोड़ा ज़्यादा टाइम लगा, तो इतने ये निकल आए हैं। ये भी पुराने सीड, और इसमें भी कोई आ, कोई मुझे मेहनत नहीं है, क्योंकि इसमें कोलिस का मेरा लगा है। और ये जो फेंकने वाले लिफाफे ये मैंने रखा था, ये देख रहे हैं, ये मैंने रखा था कि इसकी मिट्टी निकाल के कोकोपीट जैसे कि मैं मिला रही हूँ। तो अभी जैसे खाली बैग मैंने कई सारे निकाल के रखे थे, तो ऐसे ही डॉग फ्लावर ये डाल दिए मैंने, तो देखो कितने बड़े बड़े हो गए हैं। हालांकि जो बाद में पालमपुर वाले मैंने वो हो सकता सीड पुराने हों तो वो मेरे उगे नहीं, ये मेरे अपने सीड हैं। और कुछ सीड जो मैंने अभी आपको ग्रो करना सिखाए थे तो वो छोटी छोटी पौध है। तो ये मैं वीडियो में दिखाना ही भूल गई थी, मैंने किसी वीडियो में तो शेयर किया था कि मैंने किसी में डाले हैं तो ये बैग, तो अब मैं इसको ट्रांसप्लांट कर दूंगी, तो फिर ये बैग मेरा जो खाली हो जाएगा, तो फिर इसको इसकी जगह मैं कोई नया बैग तैयार कर लूँगी। इसी तरह से अमेज़ोन से जो शॉपिंग करते हैं तो ये बैग जो है तो और ज़्यादा पुराने सीड, ये देखिए बैंगन के मुझे इतने पौधे चाहिए भी नहीं, और ये इतने सारे तैयार हो गए हैं। और ये कुछ और फूलों के सीड ऐसे डाल दिए थे, जैसे कुछ एक बीज ढूंढते हैं ना तो फूल दिख जाते हैं, तो वो फिर वो भी ढेर सारी पौध मेरी तैयार हो जाती है ऐसे ही। और ये मेरे स्वीट एल्सम, ये भी मैंने ऐसे ही पोट में डाले थे, तो खाली था, कुछ और लगाना चाहती थी तो ये निकल आए। तो अब इनको देखूंगी क्या करना है, और जो बाद में मैंने सिखाया वो भी मेरे आ, निकल आए हैं। ये बाद वाले जो मेरे आपके सामने ग्रो किए थे तो ये हैं ये। तो कूड़े कचरे की बात आई, मैं और चीज़ शेयर करना चाहती हूँ। जो हम कोई लिफाफा अपना झाड़ते हैं तो हम सोचते हैं कि कौन सीड अलग अलग करे और बारीक बारीक होते हैं, तो सारे इकट्ठे कहीं डाल दीजिए। तो ये देखिए अलग अलग तरह के पौधे आपके गार्डन में जो तैयार हो जाएगी अपने आप ही, कई तरह के ये जो तैयार हो जाते हैं। इसी तरह से ये देख रहे हैं, इसमें मैंने बोकचोई लगानी थी और ये मैंने लिफाफा झाड़ के डाल दिया, तो इसमें खूब सारे कई तरह के ये कोसमोस मेरे उगाए हैं और नीचे ये डायमॉर्फोथिका खूब सारे ये निकल रहे हैं। तो ये आप तरीका ऐसा अपना सकते हैं। और ये ऑयल वाले डिब्बे में जो मेरा ये कोक्सकोम खिल रहा है, तो इसमें मुझे ज़रा जगह दिखी थी, तो मैं देखती भी नहीं हूँ, ध्यान भी नहीं देखती हूँ। तो ये देखिए डायमॉर्फोथिका के वाइट वाले जो वाइट और ब्लू होता है ना सेंटर, तो ये देखिए कितने बड़े बड़े पौधे हो गए हैं। तो बस ट्रांसप्लांट करने की देरी है।
हालाँकि डायमो और फतिक्का के दोनों तरह के जो मैंने ये बास्केट में लगाए थे, तो मैं ऐसे ही कहीं भी जो जगह बचती है थोड़ी सी तो उसमें मैं सीड डाल देती हूँ। यही सारे सीड्स की बात नहीं है, वीडियो फिर लंबा हो जाएगा। मैं बहुत सारे सीड्स जो हैं पौधे मैंने इस तरह से गोभियों के कई सारे तैयार किए हैं और फूलों के तो कई सारे सीड जो जैसे लिफाफे में कोई मुझे चाहिए तो बाकी वाले सीड भी निकाल के कहीं कहीं डाल दिए, तो <laughs> वो मैं भूल भी जाती हूँ। तो फिर अचानक जब बड़े बड़े प्लांट्स दिखते हैं तो बड़ी खुशी होती है। इसी तरह से कोई सीड निकालते हुए मुझे जो है पिंक कलर का एस्टर दिख गया, तो मैंने ये तोड़ मरोड़ के इसमें डाल दिया। तो ये देखिए इतनी छोटी छोटी पौध निकल आई है और बड़े बड़े पौधे भी हैं तैयार। तो इसी तरह से मैंने कई सारे पौधे तैयार किए हैं। और नर्सरी ये क्लार्किया के, ये देखिए कितनी घनी घनी। और खुशी की बात ये है जो बेंगलोर लाल बाग से मेरे हस्बैंड लेके आए थे तो वो भी प्लांट निकल आए हैं। तो वो कोटिंग होगी उन्होंने शायद दवाई की की होगी, तो क्योंकि शेप सीड की अलग से लग रही थी, पर वो भी सीड जो मेरे ये निकल आए हैं, ये देखिए साइड में लगाए थे मैंने ये, तो वो अलग अलग कलर के हैं। और ये जो मेरे वाले हैं ये ये ज़्यादा निकले हैं, ये मजेंटा कलर के फ्लावर्स हैं, ये तो मुझे पता है। तो अभी ये लार्क डेजी खिलने वाले हैं, तो मैं इसकी जगह भी नहीं छोड़ती पोट में। जैसे ये इतने लार्क डेजी लगे हैं तो इसमें भी मैंने गेंदा डाल दिया है ताकि कमी ना रहे पौध की। और इस तरफ से मैंने और और अलग अलग तरह के पौध तैयार किए हैं मैंने। तो ये मेरे कैमोमाइल के कितने सारे प्लांट्स तैयार हो गए हैं। और देखो चिड़ियाँ अगर बचा दें तो ख़राब ना करें। चलिए अब मैं रखती हूँ, नहीं तो वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा। और भी इस तरह से मैंने कई कुछ तैयार किया हुआ है, तो बस शेयर मुझे ये करना था कि इस तरह से आप कई कुछ तैयार कर सकते हैं।